यदि आपको भिंडी खाना पसंद है तो आप एक बार bhindi masala की ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही टेस्टी बनती है और बनाने का तरीका भी एकदम सिंपल है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। bhindi masala बनाने के लिए मैंने यहाँ 300 ग्राम भिंडी ली है। भिंडी को अच्छे से धोकर सूखे कपड़े से पोंछ लीजिएगा। अब हम भिंडी के दोनों साइड के किनारे कट कर देंगे। बीच में इसे कट लगाएंगे और अच्छे से चेक कर लीजिए। यदि बड़ी भिंडी है तो उसे तीन टुकड़ों में काट लीजिए और यदि छोटी भिंडी है तो उसे दो टुकड़ों में काट लीजिएगा। हमने सारी भिंडी को कट करके तैयार कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे जिसमें मैंने एक बड़ा चम्मच तेल डाला है। तेल के अच्छे से गर्म हो जाने पर हम इसमें सारी भिंडी डाल देंगे। अब हम गैस की आंच को मीडियम रखते हुए भिंडी को लगभग सात से आठ मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। भिंडी आधी से ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। हम इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो जब तक भिंडी फ्राई हो रही है हम इसके लिए मसाला बनाकर तैयार कर लेंगे। इसके लिए मिक्सर का एक जार लीजिए। इसमें मैंने दो मीडियम साइज के प्याज डाल दिए हैं। यदि बड़ा प्याज हो तो एक प्याज ले लीजिएगा। आठ दस छोटी वाली लहसुन की कली ली है। यदि बड़ा लहसुन हो तो तीन चार कलियां ही लीजिएगा। दो हरी मिर्च डाल दी है। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाला है। इससे कलर अच्छा आएगा, लेकिन ये बहुत ही कम तीखी होती है। इसमें हमने आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है। एक चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। और अब हमने यहाँ आधा छोटा चम्मच सौंफ ली है। आप चाहें तो सौंफ को स्किप कर सकते हो, पर इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आधा छोटा चम्मच हमने नमक डाला है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल दीजिएगा। दो टेबलस्पून पानी डालकर हम इसे पीसकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, हमने इसका एकदम स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। और इधर भिंडी को फ्राई होते हुए लगभग सात आठ मिनट हो गए हैं। भिंडी आधी से ज़्यादा सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम भिंडी को एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। एक बार आप इस तरीके से bhindi masala बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अब हम सेम कढ़ाई में एक से डेढ़ बड़ा चम्मच तेल डाल देंगे। तो ये मैंने एक चम्मच डाला और ये आधा चम्मच। तेल के गर्म हो जाने पर आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दीजिए और एक चौथाई छोटा चम्मच हींग डाल दीजिए। इसे थोड़ा सा भून लीजिए और अब हम इसमें ये पेस्ट डाल देंगे जो हमने अभी बनाकर तैयार किया था। गैस की फ्लेम को लो कर दीजिएगा।
और साथ ही दो बड़े चम्मच मैंने पानी भी डाल दिया है। इसे बढ़िया से मिक्स कर दीजिए। हमने सारे मसाले इसमें इस्तेमाल कर लिए हैं, बस अब हमें इस मसाले को पकाना है। तो स्टार्टिंग में हम मसाले को ढक कर पकाएंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर दीजिए, क्योंकि स्टार्टिंग में ग्रेवी के छींटे बहुत उड़ते हैं तो वो आपके ऊपर आ सकते हैं। तो मैं इसे ढक देती हूँ, बीच में एक दो बार चला दीजिएगा। मसाले को पकाते हुए हमें पाँच मिनट हो गए हैं और बीच में मैंने इसे एक से दो बार चला दिया था। अब हम गैस की फ्लेम को मीडियम और हाई के बीच में रखते हुए इस मसाले को कंटिन्यू चलाते हुए भून लेंगे। तो ये देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है और इसके किनारों से तेल अलग होने लगा है। मसाला हमारा बढ़िया से भुनेगा तो सब्जी भी टेस्टी बनेगी। और अब हम इसमें ये फ्राई की हुई सारी भिंडी डाल देते हैं। साथ ही हम केवल भिंडी के अनुसार इसमें नमक डालेंगे, क्योंकि हमने मसाले में नमक पहले से ही डाला हुआ है। साथ ही मैं इसमें आधा छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर भी डाल देती हूँ। और आपको इसमें कोई भी एक्स्ट्रा मसाला डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, कोई गरम मसाला नहीं डालना है। ये भिंडी ऐसे ही बहुत टेस्टी बनकर तैयार होती है। अब हम एकदम लो फ्लेम पर भिंडी को तीन चार मिनट के लिए पकाएंगे, ताकि मसालों का सारा फ्लेवर भिंडी में बहुत बढ़िया से आ जाएगा। हमने भिंडी को तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है और देखिए भिंडी हमारी काफ़ी सॉफ्ट हो गई है। इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद खुले में इसे एक दो मिनट के लिए और पका लेंगे। और ये हमारी चटपटी सी बहुत ही टेस्टी bhindi masala बनकर बिल्कुल तैयार है। गार्निशिंग के लिए मैं इस पर थोड़ा सा बारीक कटा हरा धनिया डाल रही हूँ। हरा धनिया डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिए। bhindi masala को आप पूड़ी, पराठा किसी के भी साथ सर्व कीजिए, राइस दाल के साथ खाइए। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।